बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम welcome to coding with clicks. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे algorithms को। कंप्यूटर programming की टर्म्स में किसी भी पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए algorithm एक set of well defined instructions होता है। तो algorithm सेट ऑफ इनपुट्स लेता है और एक डिज़ायर्ड आउटपुट प्रोड्यूस करता है। फॉर एग्जांपल, दो नंबर्स को ऐड करने के लिए एक algorithm है जिसमें दो नंबर्स इनपुट लेंगे और प्लस ऑपरेटर को यूज़ करते हुए नंबर्स को ऐड करके स्क्रीन पे प्रिंट करवा देंगे। तो एक गुड algorithm की क्वालिटीज़ क्या होती हैं कि उसमें इनपुट और आउटपुट प्रिसाइजली डिफाइन होना चाहिए। algorithm के हर स्टेप को क्लियर और अनएम्बिगुअस होना चाहिए। तो एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के जो भी डिफरेंट वेज होते हैं, मेथड्स होते हैं, उनमें algorithms को सबसे इफ़ेक्टिव होना चाहिए। और एक algorithm में कभी भी कंप्यूटर कोड इंक्लूड नहीं होना चाहिए। तो algorithms को कभी भी programming languages में नहीं लिखा जाता, बल्कि सिंपल इंग्लिश लैंग्वेज में लिखा जाता है। और एक algorithm को इस तरह लिखना चाहिए कि इसको डिफरेंट programming languages के लिए यूज़ किया जा सके। तो लेट्स सपोज आपने एक algorithm लिखा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो algorithm सिर्फ सी प्लस प्लस लैंग्वेज के लिए ही इम्प्लीमेंट होगा या जावा में इम्प्लीमेंट होगा, पाइथन में नहीं होगा, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो एक algorithm को इस तरह लिखना चाहिए कि वो डिफरेंट programming languages के लिए यूज़ हो सके। तो आइए देखते हैं कि algorithm को एक्चुअली लिखते किस तरह हैं। लेट्स सपोज दो नंबर्स को ऐड करने के लिए algorithm लिखना है और वो नंबर्स यूज़र से इनपुट लेंगे। तो स्टेप वन है, algorithm को स्टार्ट किया। स्टेप टू में वेरिएबल्स को डिक्लेयर करेंगे, तीन वेरिएबल्स डिक्लेयर करेंगे, num one, num two and sum. Sum variable में दोनों नंबर्स का सम स्टोर होगा। Step three, read values of num one and num two. Step three में यूज़र से दो नंबर्स इनपुट लेंगे। स्टेप फोर में दोनों नंबर्स को ऐड करेंगे और जो भी रिजल्ट आएगा उसे सम वेरिएबल को असाइन कर देंगे। और स्टेप फाइव में जो सम वेरिएबल की वैल्यू है उसे स्क्रीन पे डिस्प्ले करवा देंगे। और स्टेप सिक्स में इस algorithm को स्टॉप कर देंगे। प्रैक्टिस के लिए एक और algorithm लिखते हैं। अगर हमने तीन नंबर्स में से लार्जेस्ट नंबर फाइंड करना है तो इसका algorithm कैसे लिखेंगे? Again step one start. Step two में तीन वेरिएबल्स डिक्लेयर करेंगे, A, B and C. Step three में read variables A, B and C. User से तीन नंबर्स इनपुट लेंगे। Next step four. Step four में इफ एल्स स्टेटमेंट का यूज़ करेंगे। अगर ए की वैल्यू ग्रेटर है बी से तो क्या स्टेप्स फॉलो होंगे, लेकिन अगर ए की वैल्यू बी से ग्रेटर नहीं है तो इस सिचुएशन में क्या स्टेप्स फॉलो होंगे। तो सबसे पहले चेक करेंगे कि क्या ए की वैल्यू बी से ग्रेटर है। अगर ए की वैल्यू बी से ग्रेटर है तो अगेन इफ एल्स का यूज़ करेंगे और चेक करेंगे कि क्या ए की वैल्यू सी से भी ग्रेटर है। अगर ए की वैल्यू सी से भी ग्रेटर है तो स्क्रीन पे डिस्प्ले करवा देंगे A is the largest number. लेकिन अगर ए की वैल्यू बी से तो ग्रेटर है लेकिन सी से ग्रेटर नहीं है तो स्क्रीन पे डिस्प्ले होगा C is the largest number. लेकिन अगर पहली ही कंडीशन फॉल्स हो जाती है A is greater than B, अगर ए बी से ग्रेटर नहीं है तो एल्स स्टेटमेंट पे जाएंगे और यहाँ अगेन इफ एल्स स्टेटमेंट का यूज़ करेंगे और चेक करेंगे कि क्या बी की वैल्यू ग्रेटर देन सी है। अगर ये ट्रू है तो स्क्रीन पे डिस्प्ले करवाएंगे B is the largest number. लेकिन अगर ये कंडीशन फॉल्स हो जाती है कि बी की वैल्यू ए से तो ग्रेटर है लेकिन सी से ग्रेटर नहीं है तो स्क्रीन पे डिस्प्ले होगा C is the largest number. तो स्टेप फोर में ए, बी एंड सी की वैल्यूज़ को कंपेयर किया और लार्जेस्ट नंबर को फाइंड आउट किया। स्टेप फाइव में algorithm को स्टॉप कर देंगे। तो किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए इस तरह से algorithms को लिखा जाता है। उम्मीद है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको algorithms का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि एक्चुअली algorithms क्या होते हैं और algorithms को लिखते कैसे हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल के आइकन पर क्लिक करके ऑल के बटन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। इंशाअल्लाह see you in the next video. अल्लाह हाफिज़।